केंद्र की मोदी सरकार Supreme Court के एक बहुत बड़े फैसले को पलटने की तैयारी कर रही है और जैसे ही केंद्र सरकार की तरफ से इशारों इशारों में यह बताया गया कि वो Supreme Court के फैसले को पलट देंगे, विपक्ष के पेट में दर्द होने लगा और विपक्ष फिर से लोकतंत्र की हत्या की दुहाई देने लगा। डेमोक्रेसी खतरे में है, इस तरीके के उल जुलूल स्टेटमेंट दरअसल दिए जाने लगे। Supreme Court के कौन से फैसले को पलट देगी केंद्र की मोदी सरकार अगर इस लोकसभा के चुनाव में एक बार फिर से मोदी की जीत का रथ आगे बढ़ता है, प्रधानमंत्री फिर से बनते हैं नरेंद्र मोदी, तो कौन सा वो फैसला है जिसे सरकार पलट देगी और जिसकी वजह से अब विपक्षी खेमे में कोहराम मचा हुआ है, हाहाकार मचा हुआ है। इस रिपोर्ट में विस्तार से हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। कुछ दिन पहले इलेक्टोरल बॉन्ड इस देश में बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ था। Supreme Court में नियमित तौर पर इस पर सुनवाई चल रही थी। विपक्ष पूरी ताकत लगा रहा था कि जो ये इलेक्टोरल बॉन्ड है उसे दरअसल अब तक के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला किसी भी तरीके से साबित किया जाए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को घेरा जाए। लेकिन विपक्ष कहीं ना कहीं इसमें विफल रहा। लेकिन नतीजा ये निकला कि इन तमाम बहस के बाद में, तमाम दलीलों के बाद में Supreme Court इस निर्णय पर पहुंचा कि इलेक्टोरल बॉन्ड को अब बंद कर देना चाहिए और यह सेवा समाप्त कर दी गई कि इलेक्टोरल बॉन्ड का दरअसल अब नामो निशान नहीं रहेगा। जैसे ही Supreme Court का यह फैसला आता है, विपक्ष बुरी तरीके से हावी हो जाता है और इस बॉन्ड को लेकर के बड़े-बड़े दावे किए जाने लगते हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड इस सरकार का सबसे बड़ा फर्जीवाड़ा और घोटाला था। लेकिन वो बात अलग है कि इलेक्टोरल बॉन्ड के तहत ही कांग्रेस से लेकर के तमाम जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं उन्होंने भी चंदे के तौर पर पैसा लिया है। लेकिन चूंकि फैसला मोदी सरकार का था तो इसलिए मोदी सरकार पर एक के बाद एक तमाम सियासी तीर छोड़ने जाने लगे। कुल मिलाकर के Supreme Court का फैसला आया और इसको खत्म कर दिया गया, ये सेवा खत्म कर दी गई। लेकिन कल मोदी सरकार में दरअसल केंद्रीय मंत्री nirmala sitharaman ने एक अखबार को दिए हुए इंटरव्यू में एक ऐसा शगुफा छोड़ दिया जिसने कांग्रेस पार्टी के और इसके साथ साथ पूरे के पूरे विपक्ष की नींद उड़ा करके रख दी और इन नेताओं के दरअसल पेट में फिर से दर्द होने लगा। दरअसल nirmala sitharaman ने एक अखबार को इंटरव्यू में कहा कि अगर हम सत्ता पर दोबारा से काबिज होते हैं, यानी कि ये जो 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के जो वोटिंग का दौर शुरू हो चुका है, अगर हम सत्ता पर फिर से काबिज होते हैं तो हम ये सुविधा फिर से लेकर के आएंगे, यानी कि इलेक्टोरल बॉन्ड को हम फिर से लेकर के आएंगे और Supreme Court के इस बड़े फैसले को पलट दिया जाएगा। फिर क्या था, जैसे ही निर्मला सीतारमण की तरफ से यह कहा जाता है कि वो इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में फिर से विचार करेंगे, इधर विपक्ष के पेट में दर्द होने लगता है। सबसे पहले मैं एग्जैक्टली कोट करके बता देता हूं कि निर्मला सीतारमण ने क्या कहा है। सीतारमण ने अखबार को दिए इंटरव्यू के दौरान कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो है इसे लेकर के फिर से बड़े पैमाने पर लोगों से ओपिनियन लिए जाएंगे, लोगों से राय ली जाएगी और इसमें एक बड़े सुधार के बाद में इस सेवा को हम वापस से लेकर के आएंगे, क्योंकि इस सेवा से कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर पारदर्शिता लोगों के बीच में उजागर होती है। तो निर्मला सीतारमण ने ये डायरेक्टली तौर पर नहीं कहा कि जैसा इलेक्टोरल बॉन्ड अभी तक था ठीक वैसा ही इलेक्टोरल बॉन्ड हम फिर से लेकर के आएंगे, Supreme Court के फैसले को पलटेंगे। उन्होंने कहा कि हर एक फैसले में कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर या फिर छोटे स्तर पर बदलाव और सुधार की जरूरत होती है। अगर हम सत्ता पर दोबारा से काबिज होते हैं तो हम इलेक्टोरल बॉन्ड की प्रक्रिया को लेकर के आएंगे, लेकिन इसमें बड़े पैमाने पर सुधार के बाद में लोगों की तमाम रायों के साथ में, उनके ओपिनियन के साथ में, और जिस बड़े पैमाने पर इसमें सुधार किए जाएंगे वो सुधार भी किए जाएंगे और उसके बाद में इसे लागू किया जाएगा। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि बात घूम फेर करके आ जाती है कि केंद्र की मोदी सरकार अगर इलेक्टोरल बॉन्ड को दोबारा से सिस्टम में लेकर के आती है तो उसे Supreme Court के फैसले को पलटना होगा, यानी कि संसद में जो है इसे लेकर के बहुमत दिखाना होगा और फिर जो है Supreme Court का फैसला आसानी से पलट दिया जाएगा। तो सबसे ज्यादा विपक्ष को ये बात परेशान कर रही है कि जैसे तैसे मोदी सरकार के खिलाफ में एक लड़ाई तो वो Supreme Court में जीते हैं, लेकिन मोदी जी ने उसका भी तोड़ निकाल करके रखा है कि अगर Supreme Court का फैसला उनके खिलाफ में आता है तो पार्लियामेंट के जरिए, सांसद के जरिए दरअसल वो सरकार के फैसले को पलट देंगे। तो इसलिए विपक्ष के मन में बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार विपक्ष की कोई क्रेडिबिलिटी बची है या फिर नहीं। जैसे तैसे हमने तमाम वकीलों की ब्रिगेड खड़ी करके Supreme Court में तमाम दलीलें पेश करवाई और जब Supreme Court का फैसला हमारे पक्ष में आया तो केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण एक अखबार को इंटरव्यू में कह रही हैं कि हम दोबारा से अगर सत्ता पर काबिज होते हैं तो हम फिर से इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर के आ जाएंगे। तो ऐसे में सीतारमण के इस बयान ने राजनीतिक गलियारों में खलबली मचा दी है और मुद्दा बार बार वहीं पर आ जाता है कि मोदी सरकार Supreme Court के फैसले को आखिर क्यों पलटना चाहती है। वैसे अगर हम हिंदुस्तान के इतिहास को टटोलें तो ये कोई पहली बार नहीं होगा कि जब केंद्र सरकार Supreme Court के किसी फैसले को पलटने की तैयारी कर रही हो। इससे पहले भी जब कांग्रेस भी सत्ता पर काबिज थी तब भी कई बार Supreme Court के फैसलों को पलटा गया है। तो कई बार Supreme Court के फैसले आते हैं, उनके जज खुद अपना फैसला भी पलट देते हैं। तो ऐसे में सरकार के पास में तो पूरा अधिकार है, एक ये पूरा प्रोसीजर है, कोई इसमें असंवैधानिक जो है या फिर किसी भी तरीके की अनियमितता नहीं बरती जाती कि Supreme Court के फैसले को पलट दिया गया। इसका बाकायदा एक प्रॉपर प्रोसीजर होता है, उस प्रोसीजर को फॉलो करके ही Supreme Court के फैसले को पलटा जाता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अभी चुनाव पूरे भी नहीं हुए हैं, केंद्र सरकार ने अभी वोटिंग का दौर चल रहा है और इसी दौरान यह ऐलान कर दिया है कि अगर हम सत्ता पर काबिज होते हैं तो हम फिर से इस प्रक्रिया को लेकर के आएंगे। तो आप केंद्र की मोदी सरकार की दिलेरी देखिए, क्योंकि ये वही विपक्ष है जो इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के जनता के बीच में जा जा करके ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि ये तो सरकार का सबसे बड़ा घोटाला था। तो कहीं ना कहीं कुछ परसेंट लोगों में ये जहन में बात डालने में विपक्ष कायम भी रहा है कि ये बड़े पैमाने पर घोटाला दरअसल इसमें किया गया था। लेकिन मोदी सरकार की दिलेरी देखिए कि बीच चुनाव के बीच में, बीच वोटिंग के बीच में दरअसल उन्होंने ये दावा कर दिया कि हम इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर के आएंगे अगर सत्ता पर काबिज होंगे, और वो भी तब जब वोटिंग का दौर चल रहा है, क्योंकि लोगों के मन में हो सकता है भ्रष्टाचार का जो बीज है वो कांग्रेस पार्टी या फिर दूसरे तमाम विपक्षी जो नेता हैं जो अक्सर तमाम राजनीतिक मंचों का इस्तेमाल करके इसका राग अलापते हुए दिखाई देते हैं, उसमें वो सफल रहे हों, लेकिन फिर भी वोटिंग के बीच में ही सरकार की तरफ से इशारों इशारों में ये कह देना कि हम इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर के आएंगे और Supreme Court के फैसले को भी पलटा जाएगा अगर ज़रूरत पड़ेगी, बशर्ते इसमें कुछ सुधार की ज़रूरत है, तमाम लोगों से डिस्कस करने की ज़रूरत है और उसके बाद में सरकार इस फैसले के बारे में फिर से सोच सकती है। बहरहाल इस पूरे के पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।